अर्थद्रिष्टी की उडान दुनिया में कब किसी से मुलाकात हो जाए यह कोई भी नहीं बता सकता। मुलाकात होने वाले व्यक्तित्व को जानकर कभी हमें अचंभीत भी होना पड़ता है। यल हम लोग हमारी द्रिष्टी से ही दुनिया का आकलन करते हैं। लेकिन कभी कभी विस्तरित स्वरुप में द्रिष्टीवान व्यक्तित्व अगर हमें पता चले तो लगने लगता है कि हमारी सोच कितनी मरियादित होती है। ऐसे ही एक व्यक्तित्व को जानने का सौभाग्य मुझे प्राप्थ हुआ यल। मेरी पहचान 69 वर्ष आयू के श्री हेमंत पाटील जी से हुई एल वे जब हम जैसे द्रिष्टीवान थे तब उन्होंने ओशद निर्माण शेत्र में दिग्री हासिल की और उन्हें विदेश में ओशद निर्माण शेत्र में दवा का संशोधन करने का मौका प्राप्थ ह एल जब वे अर्सेनिक नामक रसायन से होने वाली विशबाधा पर दवाईया ढूंडने का संशोधन कार्य कर रहे थे एल तब प्रयोक शाला में वह रसायन अचानक विसफोटित हुआ एल इस घटना में श्री हेमंत पाटील अपनी द्रिष्टी गवा बैठे उस वक्त उ तित्व को धंधोर देती है और उनकी आगे बढ़ने की उमीद ही नश्ट हो जाती है एल इस दुरघटना के बाद वे द्रिष्टी हींता का इलाज दुनिया भर करने के लिए भाग दौड कर रहे थे एल उन्होंने इलाज के सभी तरीके अपनाए और जब एक वर्ष के द दिन बित्ते गए वैसे वैसे वे स्वावलंबी होने के प्रयास में बाधा डाल कर कहने लगे की हम आपको जीवन भर समहा लेंगे तो यह सब करने की आपको जरूरत ही नहीं है इल जीतना पाटील जी हर सामान्य व्यक्ती की तरह जिम्मेदारी उठाने की कोशिश करना और सिखना चाहते थे उतना ही अपनों के ओर से विरोध बढ़ता गया ऐसे में एक आम छोटी सी बात के लिए उनके स्वाभिमान पर करारा प्रहार हुआ अल तब ही उन्होंने निर्णय किया की अब मैं किसी के उपर निर्भर नहीं रहूंगा और जल से जल्ड आत्म निर्भ भरता प्राप्त करने की कोशिश करता रहूंगा एल उस वक्त ना तो वे स्वयन चल फिर सकते थे ना ही उन्हें ऐसे किसी प्रशिक्षन के बारे में जानकारी थी एल वे देहात छोड़कर बंबई के उपनगर डोम विवली आकर किसी के सहारे रहने के लिए आए संशोधन शेत्र में कार्य करने वाला मन अब द्रिष्टीहीन व्यक्ती अकेला कैसे चल फिर सकता है इस विशय पर कार्यरत हुआ और उन्हें समस्या का समाधान मिलता गया एल जिस इमारत में वे रहते थे उस इमारत के छोटे छोटे बच्चों के साथ दोस्ती करवे आहा कहलाने वाली लोकल ट्रेन में सवारी कर बंबई जाने तक बढ़ता ही गया एल इस दौरान रास्ते पर नए नए दोस्त मिलते गये और परिस्थितियों का आकलन करने वाला उनका मन मौका धूरता रहा एल पहला मौका फुटपात पर खिलोने बेचने का मिला जिससे वे अ जानकारी दी की में एक द्रिष्टीहीन व्यक्ती से मिला जो एक अफसर के पद पर न्यूक्त है एल पाटील जी ने बहुत प्रयासों के बाद उस अफसर को बंबई में धून निकाला एल तब उन्हें शनल असोसियेशन फॉर द ब्लाइंड इंडिया का पता मिला एल वहा के बाद एक प्रशिक्षन प्राप करते रहे जैसे की पुर्णवास टेलिफोन ओपरेटर सेवा योजन अधिकारी और व्यावसाइक अधिकारी यह प्रशिक्षन करते करते वे ना ही शिक्षा ग्रहन कर रहे थे पर कैसे सिखाया जाता है इसका भी आकलन कर रहे थे इल इस इसी का लाब उन्हें मिला और वरिष्ठों ने उन्हें समाज कल्यार अधिकारी के रिक्तपत पर चार महीनों के लिए काम करने का मौका दिया, इस कार्य के दौरान उन्होंने एक द्रिष्टिहीन व्यक्ति जो माता-पिता के देहांत के बाद गुंसुंग और गुंगा हो च चुका था और जिसे डाक्त्री या मानसिक तग्यों के इलाज के बाद भी चार वर्षों तक इसी परिस्थिती में रहना पड़ा, इल उस पर देड महीने तक काउंसिलिंग कर इस थिती से बाहर निकालने में सफल हुए, उसे ब्रेल लिपी, चलने फिरने का प्रशिक्षन देकर सरकारी दफ्तर में रोजगार भी मिला दिया, इस अनुभव से उनकी रुची मानस शास्त्र की शिक्षा प्राप्त करने की ओर बढ़ गई, उन्होंने ठान लिया की, अब मुझे अंध कल्यान के क्षेत्र में ही अपना करियर बनाना है, इसके लिए अवशक शिक्ष भी प्राप्त करनी है, वे एक के बाद एक शिक्षा ग्रहन करते गए, जैसे की मानस शास्त्र विशय के साथ पदवी, समाज विज्ञान विशय के साथ परासनातक उपाधी, विवेकनिष्ठ मानसोप चार पद्धती की पदवी का, तनाव नियोजन का प्रशिक्षन, काउ वैसे वैसे उनकी इंडिया में पदोनती होती गई और वे सह संचालत के पद पर आसिन हुए इल। करते हुए उन्होंने द्रिश्टीहीन व्यक्तियों को आर्थिक स्वावलंबन प्राप्त करवाने के लिए नए नए रास्ते ढूंड निकाले और वह मशिनेवे द्रिश्टीहीन व्यक्तियों को दाताओं की मदद से वित्रित करते गए, जैसे की वजन यंत्र, पॉपकॉ मेकर, लेदर कटिंग मशिन, निूडल्स मेकर, फ्लोर ग्राइंडर, कंडल डाइज आदी इसके साथ उन्होंने अगरबत्ती, लिक्विड सोप तथा फिनाइल तयार करना भी सिखाया, उन्होंने बहुत सारे विकलांगों को स्टॉल दिलवाने में भी बड़ी भूमी का आम लोग फुटपात वाले व्यवसाय को बहुत कम आगते हैं और उसे करने में शर्माते हैं। जब पाटील जी ने फुटपात पर चलने वाले व्यवसायों के बारे में संशोधन किया, तो पता चला की कम से कम लागत में ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमाने का यह एक आ शिक्षा प्राप्त करने वाले द्रिष्टीहीन विद्यार्थियों को उन्होंने समय समय पर आवशक्ता के अनुसार टेप रेकॉर्डर्स, सीडी प्लेयर्स, एमपी तीन प्लेयर्स भी बहुत बड़ी संख्या में वित्रित करवाएं ताकि उन्हें ध्वनीमुदृत कित प्राबे सुनकर पढ़ाई या रोजगार प्राप्त करने में आसानी हो। उन्होंने बहुविकलांग और अंशत द्रिष्टीहीन व्यक्तियों के द्रिष्टी की आधुनिक तरीके से जाच करवा कर उनके दिये योग्या आधुनिक साधन सामगरी का मुफ्त वितर्ण किय इसका लाब प्राप्त करवे शिक्षा, रोजगार और पुर्नवास करने में कई अधिक गुना सक्षम हुए उन्होंने बहुविकलांग व्यक्तियों को फोल्डिंग विलचेर्स, वर्क टेबल्स, फिजियो बॉल्स, बिन भृज़क, मसाजर्स, ओडियो बॉल्स आधी उ और उत्पिडन का अनुभव हुआ, तो उसे सहनिया बनाने के लिए ऐसी माताओं के लिए एक विशेश मात्र महुच्षव के कारेक्रम का आयोजन कर उन्हें सन्मानित किया गया, इस कारेक्रम के लिए जो स्मृति चिनहा विक्सित करवाया वा आज सेक्डो माताओं के घर में विराजमान है और दुनिया में बहुविकलान व्यक्तियों के पुर्णवास के बारे में जागरुकता फैला रहा है। के साथ मेलजोल बनाने वाला स्वभाव ही महत्वपूर्ण योगदान अदा करता रहा। इसी तरीके से उन्होंने आज तक हजारों दृष्टिहीन और विकलांग व्यक्तियों को प्रेरित कर आत्मसन्मान के साथ जीने की राज सिखाई है। यहां करते हुए उन्होंने हर यूवक को अपने प्रमुक करतवियों का पालन करवाने के बारे में भी एहसास दिलवाया, जैसे की मात्रिरिन, पित्रिरिन, समाजरिन और आने वाले पिढ़ियों के बारे में दायित्व तथा जागरुकता। पाटील जी के इस कार्य को सफल बनाने में बहुत बड़ा योगदान उनकी द्रिष्टीवान धर्मपत्नी श्रीमती अलका जी का भी है। उन्होंने ना सिर्फ द्रिष्टीहीन व्यक्ती से विवाह करने का साहसी निरनेलिया पर जीवन भर हर स्थिती में उनका साथ देते देते कंदे से कंधा मिलाकर अपना कौटुम्बिक तथा सामाजिक दायित्व भी निभाया। यह सब कार्य करते करते उनका ज्ञान, उनका अनुभव, उनकी योगिता और उनका कार्य समाज को नई दिशा प्रदान करवाने में समर्थ रहा। और उन्हें समय समय पर आदर्श डोम्बिवली कर सनमान से लेकर समाज भूशन पुरसकार, जीवन गौरफ पुरसकार, राश्च्र सेवा पुरसकार और ऐसे कई पुरसकारों से सनमानीत किया गया। 18 सितंबर 2013 को भारत के राश्च्रप्ती प्रणव मुखरजी द्वारा उनके कार्य पर आधारित दव्यन विदिन डिफरेंट वॉक्स ओफ लाइफ नामक कुस्तक का विमोचन राश्च्रप्ती भवन में किया गया। हालही में 23 अगस्त 2021 को कोरोना काल के दर्मियान उन्होंने जो विकलांग कल्यान के में बारे कार्य किये उसके लिए महाराश्च्र राज्य के राजपाल भगत सिंग कोशारी द्वारा उन्हें सेवावरती सनमान चिन्ह देकर गौरन वावित किया ऐसे ही उनके कार्य प्रांगता के क्षेतर में ही नहीं लेकिन सर्वसाधारन समाज के लिए भी उप्योगी सिद्ध हो रहे हैं। इस उदाहरन से यह तो निर्विवात्ता से सिद्ध हो रहा है कि सामान्य व्यक्ति के द्रिष्टी से अंतद्रिष्टी की व्यापती बहुत बड़ी होती है। दुसरी बात सभी क्षेतरों की शिक्षा और ज्ञान हासल करने में रिची रखता हूं। तिसरी बात किसी भी प्रकार की शिक्षा हासल करने के लिए कोई भी वयोमर्यादा निर्धारित नहीं होती। चौथी बात मुझे दृष्टी हींता भरा जीवन देने वाले ने भी योजना अनुसार ही विकलांग विकास के मार्क पर लाख़डा किया है, जिसे मैं अपने आखरी सांस तक निभाऊंगा और पाचवी बात में आज भी एक विद्यार्थी हूं और आखरी सांस तक आज भी शुरू है। इंडिया से 2013 में निवरित्थ होने के पश्चात उन्होंने अपने ही उपनगर डोंबिवली में वियन इंसाइट फाउंडेशन नामक विश्वस्त संस्था का निर्मार कर उसी के दफ्तर से अपंग कल्यार के क्षेत्र में अपना योगदान दे रही हैं। वहां से उन्होंने उपनगर में रहने वाले विद्यार्थियों को पढ़ाई हेतु ध्वनी मुद्रित पुस्तके उपलब्ध करवाने के लिए केंद्र चलाया। उसके साथ साथ कई सारे साहित्य, आध्यात्मिक, स्पर्धा प्रीक्षा के लिए तथा व्यक्तिव विकास की पुस्तके उपलब्ध कारवाई। समावेशी शिक्षन लेने वाले अंध विद्यार्थियों के लिए रिसोर्स सेंटर शुरू करवाया। बहुविकलान अंध बच्चों के लिए पुनरवास केंद्र भी शुरू करवाया। उन्होंने समाज में अंधत्व के प कारेक्रम आयोजित कर विशेश उपलब्धिया हासिल करने वाले अंध व्यक्तियों को कई तरह के अवाड देकर गौरवान विद्किया। के 23 राज्यों में जागरुकता फैला कर UD ID कार्ड के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाये। उन्होंने विशेश उपलब्धी हासिल करने वाले अंध व्यक्तियों पर उत्तेजन पर लेख लिखे। ऐसे ही लेखों का एक नवलाई 2018 नामक मराथी पुस्तक भी जैसे की आवास योजना, रोजगार और शिक्षा के लिए आर्थिक मदद, अध्योदय योजना, निर्वाह भत्ता, निराधार योजना आदी। उन्होंने अपने कार्याले से लोगों को समुपदेशन तथा शुद्ध उपदेश देकर हजारों दिव्यांगों को कई तर प्रशिक्षन केंद्र लोगों को रोजगार देने में अच्छी भूमी का अदा कर रहा है। उन्होंने अपंबो के लिए साहित्य सामुगरी मुफ्त में उपलप्त करवा देने का अनमोल कार्य किया है। कहते हैं ना जहां चमतकार होता है, वही पर नमसकार किया जाता और मुझे भी पाटील जी की दिव्य द्रिष्टी का परिचय होने पर उनकी दिव्यता का साक्षातकार हुआ। जब मैंने पाटील जी से पुछा आपने द्रिष्टी हींता आने के बाद आत्मविकास कर यहां असामान्य मन्जिल प्राप्त की इसका क्या रहस्य है। तो प्रार्थना है कि जिसे टालना नामुमकीन हो दिल से कर स्वीकार। जीन लमहों को बदल सको जा हिम्मत से उस पार। मर्यादा है कौनसी मेरी क्या है शक्ती स्थान। पहचानू में गौर से इनको बुध्धी दे भगवान। इन चार पंक्तियों ने मुझे सिखाया कि गम का दौर भी आये तो मुस्कुरा के जियो, घटा में छुपकर सितारे पनाह नहीं होते, अंधेरी रात के दिल में दिये जला के जियो, जिन्दगी किसी मन्जिल पे रुख नहीं सकती, हर एक मकाम के आगे कदम बढ़ा के जियो, श्री पाटील जी विकलांग व्यक्तियों को जीवन्यापन करने में आने वाली हर समस्या का निवारन करने में माहीर माने जाते हैं, लोग तरह तरह की कई समस्याएं उनके पास आकर प्रस्तुत करते हैं, और समाधान पाकर कहते हैं, लाख दुखों की एक दवा है, क्यों ना आजमाए जब किसी व्यक्ति को आत्मसनमा से स्वावलंबी बनने की रहा दिखानी होती हैं. तो पाटील जी बताते हैं कि कभी भी शत प्रतिशत आर्थिक और सामाजिक पुर्णवा सिर्फ हमारे आसपास वाले विकलांगों को दृष्टी में रख नहीं होगा. हमें हमारे आसपास वाले 99 प्रतिशत दृष्टीवान लोगों को ही ध्यान में रख उनसे मुकाबला करना चाहिए. इनी दृष्टीवान लोगों से अगर हम दोस्ती बढ़ाएं तो वे हमारी खामिया दूर करने में सहायक सिद धह होते हैं और हमारी तरक्की की रा आसान हो जाती है. दुनिया में सबसे ज्यादा अमीर व्यवस होगा. कभी भी नोकर बनने से मालिक बननों अच्छा. दृष्टीवान लोगों की दुनिया ही विकलांगों के लिए परिपूर्ण प्रशिक्षन केंद्र है, यह धारना हम सब को सुनिश्चित कर लेनी चीहे. यह सब सुनकर मेरे स्वयम के जीवन भी आत्मविकास की अधक उठी. मेरे जैसे हजारों व्यक्तित्व पाटील जी से प्रेरना प्राप्त कर अनेकों अनेक उंचाहिया प्राप्त कर दुनिया के सामने दिपस्तंग बने हुए है. यहां है पाटील जी की आसमान की बुलंदी को छुनेवाली अन्तद्रिष्टी की उडान. देवे